दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं आज कि सबसे पहले कवर बिहार में एक जुन के बाद भी बड़ेगा लाउडाउन लेकिन मिलेगी कई चूटे समुआर को फैसले से पहले सरकार ने किया मनत है उससे पहले राज सरकार ने जिला अधिकारीयों से लेकर स्वास्त आब्दा परमंदन और दूसरी विभागों से फिड़ ले लिया है सभी ने लॉटडाउन को बढ़ाने की मांग की है राज सरकार के एक अधिकारे ने बताए कि लगबग सभी जिलाधिकारे लोगडाउन को बढ़ाने की मांग कर रहे हैं उनका कहना है कि सुबह में लोगडाउन लगने के बाद कोरोना के मामलों में कापे कमी आई है लेकिन फिर भी इस दी पूरी तरिके से नियंद्रित नहीं हुई है बड़े कबर बिहार में अभी नहीं खुलेगा स्कूल सिक्चा मंत्री बोले फिलाल हम इस बारे में नहीं सोच रहे हैं स्वास्त बिवाग और क्रैसिसिस मेनेजमेंट गुरूप की रिपोर्ट के बाद ही विचार होगा कोरोना की थर्ड वेब की आसंका है माना जा रहा है कि अब सबसे ज़्यादा कत्रा बच्चों पर है इदर साल बर से ज़्यादा समय बीद गया और पढ़ाई ठफ है क्योंकि बिहार में स्कुलों को बंद हुए 430 दिन हो गए है बच्चों की स्वास्त के साथ ही अब पेरेंट्स उनकी पढ़ाई की चिंता भी कर रहे है मिडिया से बात करते हुए सिक्चा मंद्री ने कहा कि सरकार फिलाल इस बारे में कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं है सिक्चा विभाग फिलाल स्वास्त विभाग और क्रासिस मेनेजमेंट गुरूप के निडने का ही इंतिजार करेगा बड़े कबर नेजी जमीन पर पोधे लगाए पांस साल तक हर मैने पैसे और चापाकल लगाने का खर्च बिहार सरकार देगी बिहार में 33 फिजदी हरित आवरन का लच हासिल करने के लिए बिहार विकास विभाग मन्रेगा के तहट चालो वित्य वर्स में दो करोड पोधे लगाएगा सरकार नेजी भूमी पर पोधार उपन करने वालों को प्रोचाहित करेगी ग्रामिन विकास विभाग ने बित्य विर्त्य वस के मुकाबले इस बार 80,000 पोधे अधिक लगाने का लच्च तै किया है ग्रामिन विकास मंत्री स्रवनकवार ने बताया कि मन्रेगा में समाजिक वाने की योजना के तहट सबे 38 जिलों के प्रते ग्राम में सगन विक्चारोपन अव्यान चला जाएगा योजना के तहट डेर कडोर लखड़ी वाले और 50 लाग भलदार पोधे लगाए जाएंगे इसके साथ उन्होंने गोशना की कि अनुमान स्रेने के वेक्तियों के नीजी भूमी पर लगाए गए पोधो की सुरुक्चा है तू गेबियन के साथ सिचाई है तो चापाकल या ट्राले से पटवन की सुवेदा ग्रामेन विकास विवाग देगा नीजी भूमे के मामले में यदे दो इकाई के कलस्टर दो सो मिडर की दोरे के अंदर उपलब हो तो उन दो इकाईों के लिए एक चापाकल के लिए सरकार अनुदान देगी राज में पूल पुलिया का निर्मान 15 जुन तक पुरा करने पर सियम के निर्देश जल संसादन विवाग की बैठक में जल जमाव नियंतरन पर कई आवस्यक गैड़ लाए कल यास तुपान की दिन की बारिस में राज में जल जमाव की तबाही पर मुईकी मंतरे नितिश कुमार गंबिर होटे उन्होंने अधिकारियों से कहा कि वह बाड को लेकर पहले से सतर करे मानसुन सतर से पहले सारे तयारिया पूरी कर ले सेम ने जल संसादन विवाग के साथ समिक्चा बैठक में कहा कि मानसुन सतर के पहले पूल और पूलिया का निर्मान कायर पूरा कर लिया जाए इनके निर्मान में जन परतिनिदियों की सुझाओ को नजर अंदाज नहीं किया जाए उन्होंने कहा कि 15 जून तक पूल और प कबर एक जोन से खुलेगा विस्विद्दाले अगले मां से सुरू होगी परिक्षाई जहां पाटली पूत्र विस्विद्दाले में समर वेकेशन के बाद सबसे पहले परिक्षा की तैयारी सुरू रहेगी एक जोन से पाटली पूत्र विस्विद्दाले प्रसासनिक कार्यो के लिए खुल जाएगा इससे पहले यहां बीएड और एललबी की परिचाए फार्म बनने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है विस्विद्दाले केमपस में प्रसासनिक कार शुरू होते ही दोसरी परिचाओं की तितिया भी सिग्र घोसित करने की तयारी है इस सम्मद में पा हेल्थ बिमा 10 लाग का फंड कोरोना से अनात हुए बच्चों की मदद करेगी मोधिस सरकार जी हां कोरोना महामारे की कारान अनात हुए बच्चों के लिए प्रधान मंत्रे नरेंदर मोधिन ने बड़ा एलान किया है सनिवार को पीम ने ट्विट करके कहा कि कोरोना में 10 लाग रुपे का फंड मिलेगा पीमों से मिले जानकारी के अनुसार अनात हुए सभी बच्चों को निसुल के सिक्चा दी जाएगी ऐसे में जो बच्चे उच्च सिक्चा गरन करना चाहते हैं उन्हें सरकार लोल लेने में मदद करेगी बयान के अनुसार इस लोन पर ब् पंड द्वारक किया जाएगा बड़े कवर बिहार में रासनकार धारियों को घटिया अनाज देने पर होगी कारवाई अब 24 घंट में बदला जाएगा डिलर को मिला खराब अनाज खाय दे एवं उपभोकता सरक्चन विभाग के मंतरी लेसी सिंग ने कहा कि रासनकार धारियों को घटिया या गुनवत्ता हिन अनाज देने की कोशिश की गई तो डिलर और आने दोस्यों के खिलाब करवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरे नितिश कुमार के मार्ग दसन में विभाग गरिबों को गुनवत्ता पून अनाज पूरी पारदर्सिता के साथ मोहिया कराने के लिए पूरी तरह से किर्थ संकलिप्त है उन्होंने रासन कारधारी सभी लावकों से भी अनुरोद किया है कि प्रती व्यक्ति निर्धारीत मुप्त रासन का उठाव करे और सही माप तो लिया गुनवत्ता पून अनाज नहीं देने पर उसकी सिकायत समाधित प्रकंड आपूर्ती पदाधिकारी वो अनुमंडल अधिकारी समेथ जिला के सक्चा में अधिकारियों से करे जिससे दोसियों पर त्वरित काराय की जा सके बड़े कबर बिहार में 15 जून से होगी बाड़ प्रभावित गाउं की रेकी आपदाबल और अधिकारी देंगे लोगों को बचाओ की टिप जिया मुईकमंत्री नितिस कुमार की समिक्चा बैठक के बाद आबदा प्रभावित जिलों के गाउं वो पंचायतों की रेकी कराने का निर्दिश दिया है जहां पूर्व के वर्सों में बाड़ का कर अधिक रहा है इन गाउं में आपदाबल के जवान लोगों के बीच जाकरिया बताएंगे कि कोरोना काल में अगर बाड़ आती है तो वहां सुरक्चित कैसे बाहर निकलेंगे इसके लिए 10 जून से NDRF, SDRF के जवान जिलों में तेनाथ हो जाएंगे रेकी के दोरान गर्ववती महिलाए बुजुर्ग वबच्चों का ब्योरा बनेगा ताकि बाड़ के दोरान रहत हुआ बचाव कारी के समाएं आपदा बल को मालुम रहेगा कि किस गाउं में कितने बच्चे बुजुर्ग और गर्वती की सिंख्या है और उन्हें पहले निकाला जा सकेगा बड़े कबर अब हवाय सपर होगा महंगा एक जून से बढ़ेंगे फ्लाइट टिकट के दार जी हाँ घरेलों हवाय यात्रा महंगी होने जा रही है सरकार ने हवाय किराय की निच सिमा को फिलाल पुर्वत रखा गया है ऐसे में अब एक जून से हवाय यात्रा करने वालों को अपनी जेव और रिली करने पड़ेगी गेंद्रिया नागरेक उडेयन मंत्राला के मतावेक 40 मिनट की दोरी वाले विमानों की किराय की निउन्तम सिमा 2300 रुपे से बढ़कर 26 200 रुपे कर दिया गया है वहीं 40-60 मिनट की दोरी वाले फ्लाइट के किराय की निउन्तम सिमा 2900 रुपे की जगा अब 3300 रुपे प्रतिव्यक्ति की गई है अब देश में नहीं होगी कोरोना वैक्सिन की कमी जुलाय में 20-25 कडोर टेके का उतपादन लच सिरम इंस्टिटूट ने दिया यह भरोसा जिहां सरकारी सुत्रों के हवाले से ऐसी खबर आ रहा है कि देश में वैक्सिन की कमी को मिटाने के लिए सरकार ने जुलाय महिने में 20-25 कडोर टेके के उतपादन का लच सिरम इंस्टिटूट अप इंडिया ने सरकार से कहा कि वह जुन महिने में कोरोना वैक्सिन कोविसी की 10 कोडोर टोज उपलब्त करा देगा यह जानकारी कमपने के वरिष्ट अधिकारी के सोजन से मिली है साथ कमपने ने कहा कि हमें यह सुचना देते वे खुशी महसूस हो रही कि हम जून महिने में कोविसील की 10 कोडोर टोज बनाने में सक्चम होंगी इसके साथ ही जो इस जय भारत वन्द मात्रम